Hello everyone, welcome back to my channel School Diaries. तो चलिए आज करते हैं हम EVS का next chapter, chapter number 14, plants around us. So देखिए, ये है हमारा चैप्टर नंबर 14, plants around us. इसमें हम पढ़ने वाले हैं पार्ट्स ऑफ प्लांट और तरह-तरह के प्लांट्स के बारे में। देखते हैं क्या-क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में। Plants are our green friends all around us. Plants हमारे क्या हैं? ग्रीन फ्रेंड्स हैं, यानी हरे हरे फ्रेंड्स हैं, ठीक है। उनको, उनके साथ हमें फ्रेंडशिप करनी चाहिए, वो हमारे फ्रेंड्स हैं। ऑल अराउंड अस, जो हमारे चारों तरफ फैले हुए हैं। पार्ट्स ऑफ अ प्लांट, और हम पढ़ेंगे प्लांट के पार्ट्स के बारे में। जैसे आपने पढ़ा है ना कि आपके बॉडी में कितने सारे पार्ट्स होते हैं, हेड, नोज, आईज, तो उसी तरीके से जो है प्लांट्स में भी पार्ट्स होते हैं और उनके नाम भी हमें सीखने हैं। We eat different parts of a plant, और हम जो है प्लांट्स के सारे पार्ट्स को खाते हैं। तो जो है प्लांट्स के हम सारे अंगों को हम खाते हैं, सारे पार्ट्स को हम खाते हैं। टाइप्स ऑफ प्लांट, अब हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ प्लांट भी इस चैप्टर में, जैसे कि कितने प्रकार के प्लांट्स होते हैं। एक है हर्ब्स, देन दूसरा श्रब्स एंड ट्रीज के ये तीन तरह के प्लांट होते हैं जो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। Other uses of plants besides fruit, ये तो हम सबको पता है कि प्लांट हमें फूड देता है ना, प्लांट से ही हमारे सारे फूड आइटम्स आते हैं जो हम डेली यूज़ में खाते हैं, वो हमें प्लांट्स ही देते हैं। इसके अलावा प्लांट से हम क्या-क्या कर सकते हैं वो भी हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ओके, सो जल्दी से चैप्टर रीड करना शुरू करते हैं। Plants are our green friends. Plants जो हैं, पेड़ पौधे जो हैं, हमारे हरे भरे फ्रेंड्स हैं, ठीक है। They are all around us, वो हमारे चारों तरफ फैले हुए हैं। They make the plant kingdom. Plant kingdom मतलब क्या? मतलब साम्राज्य, यानी पूरे पौधों का एक साम्राज्य, उनका एक बहुत बड़ा फैमिली, इस तरीके से भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। सो प्लांट्स की जो है बहुत बड़ी फैमिली होती है, ठीक है। They make the plant kingdom, सबको मिलाकर जो है प्लांट किंगडम बोलते हैं। सो, अब हम पढ़ते हैं एक प्लांट के पार्ट्स के बारे में, ठीक है। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, ये हो गया आपका ग्राउंड, आपकी ज़मीन, इसके नीचे आता है आपका मिट्टी। प्लांट की जो जड़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं? रूट, है ना, जो ज़मीन के नीचे होता है। जैसे कि आपने एक सीड डाला, ठीक है, आपने एक बीज डाला, तो सबसे पहले क्या निकलता है? रूट ही निकलता है, जो मिट्टी के अंदर निकलता है। और रूट के बाद फिर क्या निकलता है? फिर ऊपर से थोड़ा-थोड़ा स्टेम निकलता है, ठीक है, जो जिसके बल पर एक प्लांट खड़ा हो पाता है, ठीक है। सो उसको हम क्या बोलते हैं? स्टेम, ठीक है, जिसके ऊपर प्लांट खड़ा है, ये स्टेम है प्लांट का।
एंड then फिर स्टेम से क्या निकलता है, एक एक छोटी छोटी ब्रांचेस निकलती है ना। जैसे आप देख सकते हैं पहले एक था, फिर उसमें से इस तरीके से ब्रांचेस निकल गए, टहनियाँ, ठीक है, जिसे हम टहनियाँ बोलते हैं वो निकल जाते हैं, उसे हम बोलते हैं ब्रांच। एंड देन फिर क्या निकलता है, फिर पत्ते निकल आते हैं, है ना। सो लीव्स हो गया, फिर ब्रांच में से फिर छोटे छोटे पत्ते निकल के आते हैं जिनको हम लीफ बोलते हैं। और जब बहुत सारे पत्तों को बोलना हो तो लीव्स बोलेंगे, ठीक है, L E A V E S हो जाएगा अगर बहुत सारे पत्ते के बारे में आप बोल रहे हो, ठीक है। सो एक पत्ता, फिर पत्ता निकलता है लीफ, और फिर पत्ते के बाद क्या निकलता है, ये देखिए बड। बड क्या होता है, यानी फूल की छोटी सी कली निकलती है, ठीक है, वही जो है आगे बनकर बहुत बड़ा फूल बन जाता है। सो पहले छोटी सी कली निकलती है, ठीक है, सो उसको हम बड बोलते हैं। और फिर वो बड़ा हो जाता है, एक सुंदर सा फूल बन जाता है जो कि आपका हो गया फ्लावर, ये तो हम सबको पता है, है ना। और फ्लावर के बाद लास्ट में क्या निकलता है, हमारा फ्रूट। वो जिस भी फ्रूट का प्लांट है वो फ्रूट उसमें से निकलता है और जिसे हम तोड़कर फिर खाते हैं और एज अ फूड आइटम हम उनको यूज़ करते हैं, ठीक है। सो ये हो गए हमारे पार्ट्स अब एक प्लांट के, ठीक है। ये होते हैं सारे पार्ट्स एक प्लांट के। सो दोबारा देखते हैं, सबसे पहले रूट, फिर stem, then branches, branch, then leaf, then bud, then flower and last में हो गया फ्रूट्स। ओके, सो ये आपको याद रखना है और इसको ड्रॉ करके भी आपको लेबल करके प्रैक्टिस करनी है। लेबल मतलब क्या, सारे पार्ट्स के नाम लिखना, ठीक है। सो ये ऐसे एग्जाम में आ सकता है, draw parts of a plant and label it, यानी एक प्लांट का पिक्चर बनाइए, छोटा सा बनाइए जैसे आपसे हो सकता है, और फिर उसके सारे पार्ट्स को आपको लिखना है, उसे हम लेबलिंग बोलते हैं, लेबल करना, ठीक है। सो ये आपको अच्छे से पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। अब आगे पढ़ते हैं parts of a plant. Look at the picture of a plant. इस प्लांट के पिक्चर को देखिए and learn about its part, यानी और इनके सारे पार्ट्स को याद करिए। A plant grows from a seed. एक प्लांट जो है, एक पौधा जो है, एक बीज से शुरू होता है, एक बीज से उगना शुरू होता है। First the roots come out under the ground, जैसे कि हमने बोला, जैसे कि मैंने बताया, पहले सबसे पहले ग्राउंड के नीचे रूट्स निकलते हैं। Then the shoot comes out. Shoot किसको बोल रहे हैं, इस स्टेम को, ठीक है। ओके, फिर यहाँ से जो है शूट निकलता है, जो बाहर की तरफ निकलता है, रूट नीचे और शूट ऊपर, जो कि स्टेम हो गया हमारा, ठीक है। Then the shoot comes out and grows above the soil. So above the soil, जो मिट्टी के ऊपर है उसको हम शूट बोलेंगे और जो नीचे है उसको रूट बोलेंगे।
आगे देखिए, we eat different parts of a plant. हम जो है प्लांट के सारे अलग-अलग पार्ट्स को खाते हैं, ठीक है। The stem is green और ब्राउन कलर। जो स्टेम है हमारा, जो हमने देखा था पिक्चर में, जिसके बल पर एक प्लांट खड़ा होता है, वो ग्रीन भी हो सकता है और ब्राउन भी हो सकता है, है ना। ग्रीन कलर भी होते हैं और ब्राउन कलर भी होते हैं। Then it supports the other parts of a plant. वो जो है बाकी सारे प्लांट को जो है सपोर्ट देता है, यानी उन्हें खड़ा होने में उनकी मदद करता है। सम स्टेम स्टोर फूड। कुछ स्टेम्स जो होते हैं वो खाना भी अपने अंदर स्टोर करते हैं। कैसे? देखिए, पोटैटो, जिंजर, शुगर कैन, ये सब एग्जाम्पल्स दिए हैं। सो ये सब क्या है? ये स्टेम्स हैं। सो ये पार्ट हम खाते हैं, है ना। सो पोटैटो देखिए एक प्लांट का स्टेम है, जिंजर भी उसका स्टेम है, यानी ये दिखने में स्टेम की तरह नहीं है, ये सब स्टेम के अंदर आते हैं, ठीक है। सो पोटैटो एक स्टेम है, जिंजर एक स्टेम है और शुगर केन एक स्टेम है जो कि हम खाते हैं। तो अगर आपका क्वेश्चन में आएगा कि कौन से स्टेम है जो हम खाते हैं, सो आप इन तीनों के नाम लिख सकते हैं, ये तीनों लिख सकते हैं, ओके। ये स्टेम है जो अपने अंदर खाना स्टोर करते हैं, जिन्हें हम तोड़ते हैं और खाते हैं। Leaves are green in colour. जो पत्ते होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं। They make food for the plant. और वो क्या करते हैं, वो जो है अपने लिए खाना बनाते हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक प्लांट का किचन कहाँ होता है? उनके लीव्स में होता है, ठीक है। सो एक प्लांट जो है अपने लिए खाना कहाँ बनाती है? लीव्स में बनाती है, पत्तों में बनाती है। तो पत्ते जो है प्लांट का किचन होता है, ठीक है। सो वहीं पर जो है पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं। वी ईट सम लीव्स. आप सबको भी पता है कि हम कुछ पत्ते भी खाते हैं। कौन कौन से पत्ते खाते हैं? खाते हो ना, पालक खाते हो, मेथी खाते हो, हरा धनिया खाते हैं, है ना। सो ये और पुदीना के पत्ता खाते हैं। सो ये सारे वो पत्ते हो गए जो हम खाते हैं। कौन से? स्पिनच। स्पिनच जो कि पालक है, कैबेज बंद गोभी, मिंट जो पुदीना होता है और कोरिएंडर हमारा धनिया पत्ता। सो ये सारे जो है लीव्स हैं प्लांट्स के जो हम खाते हैं। सो ये हो गए स्टेम और ये हो गए लीव्स। आगे देखते हैं। Mainly we eat the fruits of a plant. अभी मेनली जो है हम फ्रूट्स खाते हैं ना, फल जो है हम सबसे ज़्यादा खाते हैं प्लांट से। प्लांट हमें फल और फल, फल और सब्जियां देता है ना, वही हम ज़्यादा खाते हैं। We eat them as vegetables and fruits. So कुछ प्लांट हमें फ्रूट्स देते हैं और कुछ प्लांट्स हमें वेजिटेबल्स देते हैं जिनको हम खाते हैं, जैसे कि brinjal, gourd, lady finger extra are vegetables. So ये सब क्या है? वेजिटेबल्स। यहाँ पे देखिए दो बास्केट दिया है, एक बास्केट है बास्केट ऑफ वेजिटेबल, सब्जियों की टोकरी, और दूसरी जो है फलों की टोकरी, ठीक है। सो ये दोनों है मेन चीज़ें जो एक पौधे और एक बोल सकते हो आप एक प्लांट हमें देता है, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे कि कौन से वेजिटेबल्स प्लांट देते हैं तो आप वेजिटेबल्स के नाम लिखिएगा, और कौन से फ्रूट्स हैं जो प्लांट्स देते हैं तो कुछ भी लिख सकते हैं आप, एप्पल, बनाना, ग्रेप्स, वाटरमेलन, है ना, ये, ये सारे फ्रूट्स हमें प्लांट्स ही देते हैं, ठीक है। सो कुछ प्लांट्स के नाम और कुछ वेजिटेबल्स के नाम आपको लिखना सीखना है उनकी स्पेलिंग्स के साथ। Orange, apple, banana, mango extra are fruits. So ये हैं कुछ फ्रूट्स, ये हैं कुछ वेजिटेबल्स। और क्या मिलता है एक प्लांट से? देखिए फ्लावर्स, फ्लावर्स भी मिलते हैं, फूल। पर देखिए वही फूल नहीं जो हम डेकोरेशन के लिए यूज़ करते हैं, ये दो वो फूल हैं जिन्हें हम खाते हैं, ठीक है। सो अगर आपसे पूछेंगे वो कौन से फ्लावर्स हैं जो हम खाते हैं, ठीक है, प्लांट ऐसे कौन से फ्लावर्स देता है जिनको हम खाते हैं, सो वो हो गया आपका कॉलीफ्लावर और एक ब्रोकली, है ना। ये सब देखा है ना जब आप सब्जी लेने जाते हो, सो आपने देखा होगा गोभी होता है और ये ब्रोकली होता है, ठीक है। ये दोनों एक जैसे दिखते हैं, ये ग्रीन कलर का होता है, ठीक है, उसको हम ब्रोकली बोलते हैं। सो ये दोनों वो फ्लावर्स हैं जो हम खाते हैं, ठीक है। सो ये फ्लावर्स हो गए। फ्लावर्स मेनली अट्रैक्ट इंसेक्ट्स, जैसे कि देखिए आपको पता है कि फूलों में भी जो है इंसेक्ट्स आते हैं, मतलब छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े से आते हैं, ठीक है, like bees and butterflies. So इसी तरीके से कॉलीफ्लावर और ब्रोकली में भी छोटे-छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये फ्लावर्स हैं, ठीक है। Then we eat some flowers like cauliflower, broccoli etcetera. So ये सब जो है फ्लावर्स हैं जो प्लांट हमें देते हैं जिनको हम खाते हैं। आगे देखते हैं, सीड्स ग्रो इनसाइड फ्रूट्स। और सीड्स कहाँ पे होते हैं? फ्रूट्स के अंदर। देखकर हमें एक मैंगो का प्लांट लगाना है, सो आप क्या लगाओगे? मैंगो का ही सीड लगाओगे, है ना। उसी तरीके से आपको कोई भी फ्रूट लगाना है, कोई भी फल अगर आपको उगाना है तो आपको उनका बीज चाहिए जो उनके अंदर ही होता है, है ना। आपको पता है ना कि हर फ्रूट्स के अंदर सीड्स होते हैं। अगर पपाया लगाना हो तो पपाया का सीड, वाटरमेलन, वाटरमेलन का सीड। इस तरीके से आपको जो है कोई भी सीड लगाना है उस पौधे का, उस फ्रूट का, और तभी जाकर वो प्लांट आपको वो फ्रूट देगा। सो यही होता है कि सीड ग्रोस इनसाइड फ्रूट, सारे जो बीज होते हैं वो फ्रूट्स के अंदर ही होते हैं। A seed stores food for baby plant.
सो, उसका क्या मतलब है? ये जो बीज होता है उसके अंदर भी खाना होता है। किसके लिए? बेबी प्लांट के लिए, ताकि हम नए पौधे लगा सके। इसीलिए नए पौधे उसमें से निकलते हैं, क्योंकि वो जो सीड्स होते हैं उनके अंदर भी अपने छोटे बेबी प्लांट्स के लिए थोड़ा-थोड़ा खाना स्टोर हुआ होता है। इसीलिए जब हम अच्छा बीज लगाते हैं तो उसमें से छोटे-छोटे प्लांट्स निकल कर आते हैं, ठीक है। The new plant grows from the seed. So एक नया प्लांट जो है उसी बीज में से ग्रो होता है, यानी बढ़ता है, उगता है। We eat some seeds. इसके अलावा हम कुछ सीड्स भी खाते हैं, मतलब बीज भी खाते हैं। वो क्या है? Pulses and spices are the seeds. Pulses क्या होता है? आपकी सारी दालें जो आपके घर में है, आपके किचन में है, है ना। जैसे आपका राजमा हो गया, आपका काला चना, वाइट चना, जो काबुली चना, दाल, मसूर दाल और सारी जो तरह तरह की दालें आप खाते हैं उनको हम पल्सेस बोलते हैं। तो वो भी सीड्स ही है, ठीक है, पल्सेस बोलते हैं। और स्पाइसेस क्या होता है? आपके सारे मसाले, है ना, जैसे आपका धनिया हो गया और लाल मिर्च और आपका हल्दी, जिन जिनको पीस के मम्मी मसाले बनाती है, है ना, जीरा, ये सब, अजवाइन, ये सब आपके स्पाइसेस हो गए। इनको हम बोलेंगे मसाले और इनको हम बोलेंगे दालें, ठीक है। पल्सेस दाल, स्पाइसेस मसाले। सो, ये दोनों क्या है? सीड्स हैं जो हम खाते हैं। सो, अभी आपको देखिए इस पेज में बहुत सारी चीज़ें पता चली है, जे-, जैसे कि देखिए जो हम खाते हैं वो हो गया पोटैटो, शुगर कैन, जिंजर, ये लिखेंगे।
स्टेम।
और जो लीव्स हम खाते हैं स्पिनच, कैबेज, मिंट, कोरिएंडर, यानी पत्ते जो हम खाते हैं। और हमें प्लांट क्या देता है? फ्रूट्स देता है और वेजिटेबल्स देता है। और प्लांट हमें कौन से फ्लावर्स देता है जिनको हम खाते हैं? कॉलीफ्लावर और ब्रोकली। और लास्ट में सीड्स, वो सारे बीज जो हमें प्लांट देते हैं जिनको हम खाते हैं, वो हो गया हमारा पल्सेस और स्पाइसेस। तो चलिए अब चलते हैं आगे। अब देखिए अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ PLANTS। PLANTS के कितने कितने टाइप्स होते हैं, मतलब कितने तरह के PLANTS होते हैं, ठीक है। So plants are mainly of three types according to their sizes. Sizes मतलब उनकी जो साइज है, है ना, जैसे उनका हाइट कितना है, छोटा है, बड़ा है या बहुत ज़्यादा बड़ा है। इस तरीके से अगर हम प्लांट को एक एक टाइप में बांटे तो प्लांट थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले herbs, then second one shrubs and trees. So ये उनके साइज के ऊपर उनको डिवाइड किया गया है। साइज के ऊपर उनके कितने टाइप्स होते हैं? तीन टाइप। हर्ब्स, हर्ब्स मतलब क्या? जो सबसे छोटे होते हैं, जैसे आपकी घास, बस उतनी उनकी हाइट होती है, ठीक है। सो घास हो गया, और आप पुदीने के पौधे देखे हैं आपने, ठीक है। सो पुदीने के पौधे कितने छोटे होते हैं, एकदम छोटे छोटे से आते हैं। और धनिया का पौधा यहाँ बहुत छोटी होती है इनकी हाइट, है ना। सो जो इतने छोटे छोटे से निकलते हैं घास की तरह, उनको हम हर्ब्स बोलते हैं, ठीक है। देखिए very small plants are called herbs. बहुत ही छोटे छोटे जो पौधे होते हैं घास की तरह, उनको हम हर्ब्स बोलते हैं। जैसे कि ग्रासेस, मिंट, कोरिएंडर एक्सेट्रा, ये हो गए उसके एग्जाम्पल्स। देन श्रब्स क्या होता है, उससे थोड़ा बड़ा, हर्ब से थोड़ा बड़ा और पेड़ के जितना बड़ा भी नहीं, जो बीच में आता है उसको हम श्रब्स बोलेंगे। जैसे देखिए, a small to medium sized woody plant is called a shrub. Woody plant क्यों बोला है? क्योंकि उसमें वुड होता है, उसमें ब्रांच होता है, उसका स्टेम थोड़ा सा बड़ा होता है, थोड़ा सा स्ट्रांग होता है। अब वो प्लांट जिसमें स्टेम होते हैं, ब्रांचेस होते हैं, ठीक है, जो एक प्लांट की तरह दिखता है, उनको हम श्रब्स बोलते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, तुलसी का पेड़ हो गया आपका, ठीक है, जो आप घरों में लगाते हैं तुलसी का पेड़। हिबिस्कस, ये भी एक प्लांट है जिसमें जो हमें फ्लावर्स देते हैं। देन रोज, जो आपका गुलाब का पौधा होता है, उसकी हाइट देखिए ना आपने, जो कि जिसको हम पेड़ भी नहीं बोल सकते और घास भी नहीं बोल सकते, जो बीच में आता है, ठीक है, सो उनको हम बोलेंगे श्रब्स। अब आगे आगे देखिए आपका ट्रीज, जो सबसे बड़ा पेड़ होता है, ठीक है, और a big plant with a strong stem, strong stem मोटा तना होता है, है ना, पेड़ का क्या होता है, तना होता है मोटा सा, है ना, जिसको हम ट्रंक बोलते हैं। सो, बहुत बड़ा प्लांट जो कि एक ट्री जैसा बन जाता है, एक पेड़ जैसा बन जाता है, उनको हम ट्रीज बोलते हैं ना, इज कॉल्ड अ ट्री। जैसे कि आपका apple tree, mango tree, peepal tree etcetera, सारे पेड़ वो सारे आ जाएंगे ट्रीज में। सो, तीन तरह के प्लांट्स होते हैं। सबसे छोटे very small plants herbs, small to medium जो मीडियम साइज के प्लांट्स होते हैं उनको श्रब्स बोलेंगे, और लास्ट में हो गया आपका सबसे बड़ा पेड़ जिनको हम ट्रीज बोलेंगे। सो ये होते हैं हमारे तीन टाइप ऑफ प्लांट्स। आगे देखिए, there are creepers and climbers also. Creepers and climbers क्या होता है? देखिए क्रीपर्स वो होते हैं जो ज़मीन में ही पौधे बन जाते हैं और उनमें से ही हमें सब्जियां मिल जाती है, फल मिल जाते हैं, जो ज़मीन में लेटे लेटे पौधे होते हैं, ठीक है, जो ऊपर नहीं जाते, जिनमें ऊपर जाने की ताकत नहीं होती। जैसे कि आपने देखा होगा आपका कद्दू और वाटरमेलन, ठीक है। सो ये सब क्या होता है, ये नीचे नीचे ही होते हैं, उनको ऊपर जाने की ताकत नहीं होती, उनके स्टेम में जो है ऊपर ग्रो होने की ताकत नहीं होती, वो ज़मीन में लेटे लेटे ही वो एक प्लांट होते हैं, ठीक है। सो उनको हम क्रीपर्स बोलते हैं।
और क्लाइंबर्स क्या होता है, जिनको एक स्टिक की ज़रूरत होती है, जैसे कि अगर आपने गार्डनिंग की हो या फिर आपने पौधे लगाए हो सब्जियों के, फलों के, तब आपको पता चलेगा कि कभी-कभी जो है कुछ लोग एक लकड़ी लगा देते हैं या फिर कभी-कभी रस्सी से कुछ बांध देते हैं ताकि उन पेड़ को सपोर्ट मिल सके ऊपर जाने के लिए, ठीक है। उनको जो है अपना, उनका खुद का स्टेम बहुत कमज़ोर होता है, वो खड़े नहीं हो पाते हैं, तो हम एक लकड़ी लगा के दे देते हैं जिसमें वो ऐसे गोल गोल करके चढ़ जाती है ऊपर की तरफ। ऐसे भी पौधे आपने देखे होंगे, ठीक है। तो उनको हम बोलेंगे क्लाइंबर्स। क्लाइंब करना मतलब क्या, चढ़ना, ठीक है। सो आसान है याद करना, क्लाइंबर मतलब चढ़ना, चढ़ने वाला पौधा, ठीक है। सो दो तरीके के और पौधे होते हैं, क्रीपर और क्लाइंबर, जो ग्राउंड में, जो ज़मीन में ही लेटे लेटे पौधे बन जाते हैं उनको हम क्रीपर्स बोलेंगे, और जो क्लाइंबर्स होते हैं उनको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जो कि एक लकड़ी लगाने से ऊपर ऊपर तरफ, ऊपर की तरफ वो बढ़ने लग जाता है, मतलब वो ऊपर ही जाएगा पर उनको सपोर्ट की ज़रूरत है। Creepers and climbers have weak stems. देखिए इन दोनों के पास जो है मजबूत स्टेम नहीं होता ताकि वो एक अच्छे से प्लांट की तरह खड़े हो पाए, ठीक है। So they have weak stem, उनकी कमज़ोर स्टेम होती है, ग्रीन कलर की छोटी छोटी होती है, ठीक है, बिल्कुल लकड़ी जैसी नहीं होती, वूडी नहीं होती। Creepers creep on the ground, वो जो है नीचे ग्राउंड में ही चलते हैं, ग्राउंड में लेटे लेटे बन-, बनते हैं, जैसे मैंने बताया। And climbers need support to stand straight, और क्लाइंबर्स को जो है ऊपर जाना है पर उनको सपोर्ट की ज़रूरत है। The leaves of different plants are also different, ये भी हमें पता है ना कि सारे प्लांट के जो पत्ते हैं क्या वो एक जैसे दिखते हैं? नहीं, है ना, तरह तरह के शेप्स होते हैं, सारे अलग होते हैं ना, हर प्लांट का पत्ता अलग होता है और अलग शेप में, अलग डिजाइन में होता है, ठीक है। सो ये भी एक बात है। आगे देखते हैं, देखिए एक एक्टिविटी करने के लिए बोला है नेचर वॉक। नेचर वॉक मतलब क्या? नेचर में चलना, यानी नेचर को एंजॉय करने के लिए जाना। So go for a nature walk with your school teacher to the school garden, ठीक है। सो टीचर के साथ स्कूल गार्डन में जाने के लिए बोल रहे हैं। Collect the leaves of five common plants, और पांच पत्ते आपको कलेक्ट करने हैं और उनके शेप्स देखने हैं और उनके नाम याद करने हैं। ये एक एक्टिविटी है जो आप स्कूल में कर सकते हैं, नहीं तो आप घर में भी मम्मी पापा के साथ ये कर सकते हैं, ठीक है। सो आपको पता चलेगा कि सारे जो पत्ते हैं वो अलग-अलग दिखते हैं, उनकी शेप्स भी अलग-अलग होती है। तो उसको ऑब्जर्व करना है, यानी उनको ध्यान से देखना है और उनको लर्न करना है। एक छोटा सा एक्टिविटी बताया है।
आगे देखते हैं। अभी तक देखिए हमने खाने के बारे में पढ़ा कि प्लांट हमें खाना क्या-क्या देता है और कैसे देता है, कैसे हम प्लांट को फूड की तरह यूज़ करते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं कि खाने के अलावा प्लांट हमारे किन-किन चीज़ों में काम आता है, ठीक है। सो देखते हैं। देखिए अदर यूसेस ऑफ प्लांट्स और प्लांट प्रोडक्ट्स, प्लांट के अदर यूसेस क्या-क्या हैं। Beside supplying us with different types of food, हमें खाना प्रदान करने के अलावा, खाना देने के अलावा, plants are also the source of many other things. वो हमें और भी बहुत सारी चीज़ें देता है। क्या देता है? Number one, the trunk of a tree gives us wood, है ना। आपको पता है ना, जो पेड़ का तना होता है मोटा, उनको लोग काटते हैं किसी लिए, ताकि हम उनसे फर्नीचर बना सके। फर्नीचर क्या होता है? जैसे कि टेबल, चेयर, खिड़की, दरवाजे, और बहुत सारी चीज़ें बनती है ना, अलमारी बनती है। सो ये सब कहाँ से बनता है? पेड़ को काट कर उसके वुड से बनता है, ठीक है। सो उसके लिए यूज़ करते हैं। Then second, different types of flowers are used for puja and decoration purpose. ये भी आपको पता है ना, जब आपके घर में पूजा होती है या कोई फेस्टिवल होता है तब आप फूलों से डेकोरेशन करते हैं ना, शादी में, पार्टी में, सब सबसे ज़्यादा डेकोरेशन में आने वाला चीज़ क्या है? फ्लावर्स, है ना। किसी को अगर हमें कुछ गिफ्ट देना हो, कुछ अगर किसी को बधाई देनी हो, तब भी हम उनको जो है फूलों के बुके देते हैं, ठीक है। सो इस तरीके से फूल जो है डेकोरेशन के काम भी आता है और पूजा करने के काम भी आता है। People rest in the shadow of the trees, यानी क्या पीपल रेस्ट करते हैं, लोग कहाँ पर रेस्ट करते हैं? जब बहुत ज़्यादा धूप होती है तो लोग, लोगों को अच्छा लगता है कि पेड़ की छाया में खड़े हो जाए, है ना। पेड़ हमें बहुत ठंडी ठंडी छाया देती है, सो छाया को शैडो बोलते हैं, ठीक है। So people rest in the shadow of trees, so लोग जो हैं पेड़ की छाया में रेस्ट करते हैं, आराम करते हैं। आगे, Trees are home to many animals like birds, monkeys, squirrels, snakes, etc. इसके अलावा जो ट्रीज हैं, जो पेड़ हैं, वो बहुत सारे जानवरों के घर भी होते हैं, जैसे बर्ड्स। बर्ड्स तो आपको पता ही है, बर्ड्स कहाँ पर अपना घर बनाती है, घोंसला बनाती है, नेस्ट कहाँ बनाती है, पेड़ पे, है ना। सो बर्ड्स को ज़रूरत है पेड़ की, क्योंकि ताकि वो अपना नेस्ट बना सके। मंकीज भी पेड़ पे रहते हैं, हमने पढ़ा है ना। स्क्विरल्स जो गिलहरी है वो भी पेड़ पे घर बनाती है, और स्नेक्स, स्नेक्स के भी होल्स होते हैं पेड़ के अंदर, ठीक है। सो ये सब जो जानवर हैं वो भी पेड़ों में रहते हैं, सो उनको भी पेड़ की ज़रूरत है। Perfumes are made from flowers. Perfumes क्या होता है, जो आप सेंट यूज़ करते हो, डिओ, डिओड्रेंट्स होते हैं, परफ्यूम्स होते हैं जो हम लगाते हैं ना ड्रेस में, ठीक, ताकि अच्छी अच्छी खुशबू आए।
तो वो होती है परफ्यूम्स जो कि फूलों से बनते हैं, ठीक है। जब आप परफ्यूम खरीदते हो तो आपने उसमें देखा होगा कि उसमें रोज़ लिखा होगा या फिर जैस्मिन लिखा होगा, उसका मतलब वो उन उन प्लांट से बने हैं, उनके फ्लावर्स से ये बने हैं, ठीक है। सो वो फ्लावर्स की खुशबू बहुत अच्छी होती है ना, इसलिए परफ्यूम्स भी लोग बनाते हैं। देन मेडिसिन्स यानी दवाइयाँ, बहुत सारी दवाइयाँ भी पौधों से, प्लांट से हमें मिलती है। Medicines are made from plants, ठीक है। लाइक नीम, तुलसी, नीम का पेड़ जो कि बहुत अच्छा होता है हमारे लिए। देन तुलसी, तुलसी भी मम्मी चाय में डालती होगी या तुलसी का पानी पिलाती है ना जब आपको खांसी जुकाम हो जाता है। सो देखिए तुलसी, नीम, ये सब प्लांट्स एक दवाइयों के काम में भी आता है। Then sugar is made from sugar cane, जो आपका चीनी है वो किससे बनता है? गन्ने के पौधे से हम जो है चीनी बनाते हैं, उसका रस निकालते हैं और फिर उसको सुखाकर ही चीनी बनती है, जो हमें डेली यूज होता है शुगर, है ना। सो वो हम कहाँ से बनाते हैं? शुगर केन से। Tea is made from tea leaves, और जो चाय है वो चाय की पत्ती से बनती है, है ना। चाय भी पीते हैं लोग रोज। जैसे कि चाय चाय पत्ती से बनती है, वैसे कॉफ़ी बीन से हम कॉफ़ी बनाते हैं, ठीक है। वो भी जो है कॉफ़ी के सीड्स से बनती है। और क्या देता है प्लांट हमें? Our clothes are made from cotton, हमारे कपड़े, है ना, हम सभी जो कपड़े खरीदते हैं पहनते हैं वो कहाँ से आता है? वो रुई से बनता है। कॉटन क्या होती है? रुई। और रुई हमें कहाँ से मिलती है? कॉटन के प्लांट से। रुई का भी एक प्लांट होता है, ठीक है। अगर आपने देखा होगा कि एक बहुत बड़ा पेड़ होता है, उसमें से जो है एक सीड की तरह रहता है, ठीक है, वो एक बीज की तरह रहता है और जब उसको तोड़ते हैं तो उसके अंदर से रुई निकलती है, ठीक है। सो इस तरीके से कॉटन मिलता है हमें प्लांट से और उसी कॉटन से जो है कपड़े भी बनते हैं। Then we get rubber from rubber tree, जो रबर होता है जिस पर क्या होता है, जैसे आपका इरेजर बन गया, आपके हेयर बैंड्स, टायर जो होते हैं गाड़ी के, ये सब जो ये सब मटेरियल क्या है, रबर से बनते हैं ये सब, ठीक है। सो वो हमें कहाँ से मिलता है? रबर ट्री। उसको क्या करते हैं लोग, ऐसे कट कर देते हैं बीच में से, तो उसमें से एक मिल्क निकलता है, एक दूध देता है ये प्लांट, ठीक है। वो उसका एक गम की तरह रहता है, एक फेविकॉल की तरह दिखता है वो दिखने में। सो क्या करते हैं लोग, इस प्लांट के चारों तरफ इस तरीके से कट कर देते हैं और उसके नीचे छोटे-छोटे कटोरी टाइप बना के रख देते हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये प्लांट जहाँ पे कट किया वहाँ से इस तरीके से मिल्क टपकता है इस कटोरी में, ठीक है। और ये जो मिल्क है इनको ये लोग जो है एक बड़े से शीट में स्प्रेड कर देते हैं, ठीक है, उसमें बिछा देते हैं, उसमें डाल देते हैं और वो सूख जाने के बाद वो रबर बन जाता है, ठीक है। और उसी से ये सारी चीज़ें बनाते हैं जो हमारी रबर होती है, रबर की चीज़ें बनती है।
Then jute jute क्या होता है? इस तरीके से देखा है ना, जिससे हम बांधते हैं, इससे बैग्स भी बनते हैं, जैसे कि बोरी बोरी वगैरह जो बनती है, बोरी का मटेरियल आपको पता है ना, वो उसको हम जूट बोलते हैं। We get jute from jute plant और ये भी हमें एक प्लांट से ही मिलता है। सो, देखा आपने, हम खाने के अलावा प्लांट को किन किन चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है प्लांट्स हमें हेल्पफुल होते हैं, इसीलिए आजकल प्लांट्स इतने ज़्यादा कट रहे हैं और जो कि हमारे लिए डेंजरस भी है, क्योंकि प्लांट के बिना हमारी कोई लाइफ ही नहीं है, है ना। प्लांट के बिना हम जी ही नहीं सकते, प्लांट ही हमें ऑक्सीजन देता है। देखिए बताएं यहाँ पे plants gives us the most important thing. Plant हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देता है, वो क्या है? ऑक्सीजन, जो हम अंदर लेते हैं, सांस लेते हैं, है ना। So they gives us oxygen which we need to live, जो हमें जीने के लिए चाहिए। सो प्लांट बहुत ज़रूरी है, पर प्लांट से बहुत सारे फ़ायदे भी हैं, इसीलिए लोग प्लांट्स को अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं। सो होप कि आपको ये समझ में आया होगा ये चैप्टर। सो देखिए हम आ गए हैं एक्सरसाइजेस में। यहाँ पे हमें करेक्ट ऑप्शन पे टिक लगाना है। Number one, potato is a dash where food is stored. So हमने पढ़ा था चैप्टर में कि पोटैटो एक स्टेम है, है ना। पोटैटो, शुगर केन और जिंजर, ये सब एक स्टेम है जिन्हें हम खाते हैं। सो हम स्टेम में टिक लगाएंगे। नेक्स्ट देखिए, banana is a dash. Banana क्या है? केला एक फ्रूट है, है ना, एक फल है। सो हम फ्रूट पे टिक करेंगे। Cauliflower is a dash where food is stored. Cauliflower क्या है? एक फ्लावर है, है ना, जिन्हें हम खाते हैं। सो फ्लावर पे टिक करेंगे। Carrot is a root which we eat. Carrot और मूली, गाजर, ये सब क्या है? इनको हम रूट बोलते हैं क्योंकि ये मिट्टी के नीचे होते हैं। बीट रूट, ये सब जो है मिट्टी के नीचे होता है, इनको हम खोद कर निकालते हैं और ये रूट होते हैं प्लांट के, ठीक है। सो हम रूट पे टिक मारेंगे। Carrot is a root which we eat. Then आगे देखिए, यहाँ पे आपको पिक्चर देखना है और उनके नाम से आपको मैच करना है। ये क्या है? आपका चावल, और चावल को हम क्या बोलते हैं? चावल, आटा, ये सब होते हैं आपके सीरियल्स, ठीक है। सो यहाँ पे सीरियल्स से मिलाएंगे नंबर वन। Then ये क्या है? ये है मूंग दाल। सो मूंग दाल क्या है? आपका दाल है जिसको हम पल्सेस बोलते हैं। सो हम पल्सेस की तरफ मिलाएंगे। Then ये हो गए आपके मसाले, है ना, जो गरम मसाले होते हैं, ठीक है। सो उनको हम क्या बोलते हैं? स्पाइसेस। सो हम स्पाइसेस से मिलाएंगे। Then ये क्या है? नट्स, है ना, जो आपके काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट, ये सारे नट्स होते हैं। सो हम नट्स से मिलाएंगे। और ये क्या है? सो ये पिक्चर है एक कपड़े का, एक कपड़ा फोल्ड करके रखा हुआ है यहाँ पे। और कपड़ा किससे बनता है? कॉटन से बनता है, रुई से बनता है, ठीक है। सो हम यहाँ कपड़े से मैच करेंगे कॉटन को। सो आगे करते हैं क्वेश्चन आंसर्स चैप्टर के।
देखिए answer the following question number one name the main parts of a plant so plant के पार्ट्स के बारे में लिखना है। देखिए हमने पढ़े थे पिक्चर में, ये होता है root, stem, branch, fruit, leaf, bud, flower. So ये है पार्ट्स ऑफ अ प्लांट, ठीक है, जो कि आप अपने आंसर में भी लिख सकते हैं। देखिए इस तरीके से root, stem, branches, leaves, flowers and fruits, ये सब है आपके parts of a plant. Next क्या है question, name the food groups we get from plants, यानी फूड के ग्रुप। देखिए ऐसे लिख सकते हैं, स्टेम, लीव्स, फ्लावर्स, इन सब के ग्रुप होते हैं ना, फ्लावर्स के ग्रुप जो हम खाते हैं, लीव्स खाते हैं, स्टेम खाते हैं। सो ये सब एक फूड के ग्रुप हैं जो हमें प्लांट से मिलते हैं। इसके अलावा आप सीरियल्स, पल्सेस, नट्स ये भी लिख सकते हैं, स्पाइसेस, ये सारे ग्रुप्स हैं जो हमें प्लांट देते हैं। आगे भी कुछ क्वेश्चंस देखिए जो आ सकते हैं। Who are our green friends, हमारे ग्रीन फ्रेंड्स कौन होते हैं? Plants are our green friends, है ना, पौधे ही होते हैं हमारे ग्रीन फ्रेंड्स। देन क्या आ सकता है, व्हाट आर हर्ब्स, हर्ब्स क्या होते हैं? वेरी स्मॉल प्लांट्स, बहुत ही छोटे प्लांट्स को हम हर्ब्स बोलते हैं, are called herbs. Then what are shrubs, shrubs क्या होते हैं? A small to medium sized woody plants are called shrubs. ये सब आपके टेक्स्ट बुक में दिया है, वहीं से लिखा है ये। आगे देखिए, name two creepers, name any two creepers. Creepers क्या होते हैं? जो ग्राउंड में ही प्लांट की तरह निकलते हैं ना, जो ग्राउंड में ही होते हैं, ऊपर नहीं जाते। सो पंपकिन एंड वाटरमेलन, कद्दू और आपका वाटरमेलन जो होता है। Name any two climbers, climbers के नाम बताने हैं। So money plant and pea climber, ये आप लिख सकते हैं। Then write any two uses of trees, trees के दो यूसेस बताने हैं। हमने बहुत सारे पढ़े थे, है ना, कि हमें दवाई देता है, हमें कॉटन देता है जिसे हम क्लोथ बनाते हैं, हमें वुड देता है। उनमें से कोई भी दो आप लिख सकते हैं। Trees gives us wood, trees gives us cotton, trees gives us medicine, okay, it gives us medicine. इसके अलावा भी आप कुछ भी लिख सकते हैं। Flowers, we can make perfumes out of flowers, okay. So आप इनमें से कोई भी यूसेस लिख सकते हैं प्लांट्स के। सो हो गया हमारा ये चैप्टर भी यहाँ पे कंप्लीट। होप कि आपको समझ में आया होगा plants around us, प्लांट्स और उनके यूसेस और उनके टाइप्स। सो यही सब हमने यहाँ पे पढ़े थे। ओके, सो अब अगला वीडियो करते हैं अगले चैप्टर में। Thank you for watching, bye bye.